Hello बच्चों, first of all आई ये question को read करते हैं The question is, B takes 16 days less than A to do a piece of work If both working together can do it in 15 days, in how many days will B alone complete the work यहाँ पर 4 option given है, A, B, C and D और हम इन में से correct option चूज़ करना है तो आई ये question को solve करते हैं देखे, सबसे पहले हम let कर लेंगे let A can complete a piece of work in X days ठीक है, तो अगर A X days में करता है तो B कितने दिनों में कर लेगा question में given है 16 days less यानि कि B कर लेगा complete in X minus 16 days ठीक है, अब देखे, दोनों का एक एक दिन का अगर हम work निकालें तो कितना आ जाएगा A's one day work क्योंकि ये time and work का question है तो इसमें हम सबसे पहले क्या निकालेंगे कि एक दिन में कितना काम कर लेगा अब देखे, A complete करता है X days में तो A के एक दिन का काम कितना हो जाएगा 1 upon X और इसी तरह B's one day work निकाले one day work तो वह कितना आ जाएगा 1 upon X minus 16 ठीक है अब देखे आगे क्या दे रखा है Since A and B together can complete work in 15 days यहाँ पर दे रखा है कि अगर दोनों एक साथ काम करें तो वह 15 days में कर लेते हैं तो A के एक दिन का काम प्लस B के एक दिन का काम यानिकि A का one day का work और B के one day का work अगर हम add करें तो वह लिख सकते हैं 1 upon 15 के equal में तो यहाँ पर आ जाएगा 1 upon X प्लस 1 upon X minus 16 equal to 1 upon 15 क्योंकि दोनों जब एक साथ काम करते हैं तो उसको में इस तरह से लिख सकते हैं अब देखिए यहाँ पर एक quadratic equation बन जाएगा अगर हम इसको solve करें तो X into X minus 16 equal to में तो 1 upon 15 है ही यहाँ पर आ जाएगा X minus 16 plus X तो यह हो गया X plus X 2X minus 16 upon X square minus 16X equal to में 1 by 15 यहाँ पर अगर हम cross multiply कर लें then we get X square minus 16X equal to 15, 2,30X minus 15, 6,000 15 की 16 सो multiply करेंगे तो 15, 6,000, 90 9 carry 15, 1,000, 15 और 9, 240 अब देखिए X square आ गया minus 16X और minus 30 तो कितना बन जाएगा minus 46X plus 240 equal to 0 यह quadratic equation form हो चुकी है अब next page page के factor करते है देखिए यहाँ पर 240 कैसे factor करने है जिनका sum 46 आ जाए तो क्या होंगे 40 और 6 तो next page पर इसको लिख लेंगे X square minus 46 है तो इसको लिख लेंगे minus 40X minus 6X plus 240 equal to 0 अब देखिए यहाँ पर X common मिल रहा है तो हमें factor मिलेगा इसका X minus 40 यहाँ पर minus 6 common ले लेंगे तो हमें कितना मिल जाएगा X minus 40 equal to 0 तो एक बार जहाँ हम X minus 40 equal to 0 लेंगे तो हमें X की value कितनी मिलेगी 40 और जब X minus 6 equal to 0 लेंगे तो हमें X की value कितनी मिल जाएगी 6 ठीक है तो यहाँ पर देखिए X के दो answer मिल ला है यानि कि X क्या था 1 कितने दिनों में काम complete कर लेगा तो या तो A 40 days में complete कर लेगा या फिर 6 days में कर लेगा अब B के लिए देख लेते हैं अगर हम A की value 40 लेते हैं तो B की value कितनी हो जाएगी उससे 16 कम यानि कि 40 में से 16 minus करेंगे तो 24 days आ जाएगा लेकिन 6 में तो 16 days minus होई नहीं पायागा यानि कि ये गलत हो जाएगी ये value हमारी satisfy हो रही है 40 और 24 ठीक है अब हमसे question में क्या पूछा गया था कि in how many days B alone complete the work तो answer कितना है आब B के लिए 24 days ठीक है तो यहाँ पर हमारा correct answer क्या हो जाएगा option A I hope आपको question सवाज में आया होगा Thank you